दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस video में आपको बताएंगे pm kisan samman nidhi yojana के पोर्टल पर एक नया अपडेट किया गया है। दोस्तों, अगर आप भी पीएम किसान के लाभार्थी हैं तो इस video को पूरा देखिएगा, क्योंकि video में आपको बताएंगे पीएम किसान के नए अपडेट के बारे में। दोस्तों, पीएम किसान के पोर्टल को पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है, इसे एक नया लुक दिया गया है। सो दोस्तों, आपको इस नए अपडेट में आपको अपना रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, आपको अपना स्टेटस कैसे चेक करना है, आधार अपडेट कैसे करना है, आपको ये सारा कुछ बताएंगे। क्योंकि दोस्तों, जो आपको फ्रंट में मिलता था फार्मर कॉर्नर का ऑप्शन, उसे हटा दिया गया है और उसे दूसरे जगह पर सेट कर दिया गया है। सो दोस्तों, आपको इस नए अपडेट में आप अपने मोबाइल से घर बैठे खुद से न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं बहुत ही आसानी से, क्योंकि इस नए अपडेट में सारा बग को फिक्स कर दिया गया है। सो दोस्तों, आप बहुत ही आसानी से नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं और सारा कुछ आप यहाँ पर कर सकते हैं। और दोस्तों, इस नए अपडेट में खास फीचर्स को ऐड किया गया है, जिसके माध्यम से आप ये पता लगा सकते हैं कि पार्टिकुलरली आप अपने स्टेट का ये आंकड़ा देख सकते हैं कि आपके स्टेट में अभी तक कितने लोगों ने पीएम किसान के अंदर रजिस्ट्रेशन किया है और कितने लोगों को अभी तक पैसा मिल चुका है। सो दोस्तों, आप साथ ही साथ ये भी पता लगा सकते हैं, चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल से घर बैठे कि पूरे इंडिया के अंदर कितने लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है अभी तक पीएम किसान पोर्टल पर और कितने लोगों को अभी तक पैसा मिल चुका है। तो दोस्तों, आपको चलिए इस video में पीएम किसान के नए वेबसाइट यानी नए अपडेट के पूरी जानकारी देंगे डिटेल्स में। तो चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों, आपको अपने मोबाइल पर सर्च कर लेना है P M Kisan dot G O V dot in. जैसे ही आप सर्च करेंगे तो पहले की तरह ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। और दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सबसे ऊपर में ये जो लाइन में आपको ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर कहीं भी आपको फार्मर कॉर्नर का ऑप्शन नहीं दिखाई देगा। सो दोस्तों, आपको हम बताएंगे इस video में आपको फार्मर कॉर्नर का ऑप्शन कहां पर है और कैसे आपको चेक करना है। ये सारा ऑप्शन जो पहले था वही यहां पर अभी भी इसे सेट किया गया है। उसके बाद आप जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको कमाल का यहाँ पर फीचर देखने को मिलेगा। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं फार्मर कॉर्नर का ऑप्शन यहाँ पर सेट कर दिया गया है। अब किसी को भी फार्मर कॉर्नर के ऑप्शन को खोजने में, यहाँ पर कोई भी बेनिफिशरी स्टेटस खोजने में दिक्कत नहीं होगा, आपको फ्रंट पर दिखाई दे देगा और आप आसानी से चेक कर पाएंगे अपना स्टेटस। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं न्यू फार्मर स्टेशन के बारे में। दोस्तों, अब अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप अपने मोबाइल से खुद से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर हम न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद आपके सामने पहले जैसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर और इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डाल देना है। उसके बाद आपको इस क्लिक here to continue वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों, आपके सामने चले यहाँ पर हम अपना एक आधार नंबर यहाँ पर डाल लेते हैं और आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर हम कैप्चा कोड को यहाँ पर डाल लेते हैं। जैसे ही देखिए यहाँ पर कैप्चा कोड को हम यहाँ पर डालेंगे तो तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपना आधार नंबर और कैप्चा कोड को डाल लिया है। उसके बाद जैसे ही आप क्लिक here to continue पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों क्लिक करने के बाद थोड़ा सा ये सर्चिंग लेगा। उसके बाद इस तरह का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ से ओके पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। सो दोस्तों यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं record not found with given details, do you want to register on PM Kisan portal. दोस्तों आपको यहाँ पर यस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है अगर आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है तो। तो दोस्तों आप जैसे ही यस पर क्लिक करिएगा तो दोस्तों आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिल जाएगा। यहाँ पर आप सारा कुछ डिटेल्स भर सकते हैं और भरने के बाद आप खुद से यहाँ ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा बात है कि इस अपडेट में, नए अपडेट में ये सारा वर्क को फिक्स कर दिया गया है। आप, आप खुद से अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों अब चलिए दूसरे फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ से हम होम पर क्लिक करते हैं और होम पर क्लिक करने के बाद फिर से हम उसी पेज पर आ जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आने के बाद चलिए हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर दो नंबर में दिया हुआ है आधार डिटेल्स फेलुअर रिकॉर्ड। आपको आपको आपके आधार के अंदर कोई भी गलती हो गई है, कोई भी सुधार करना है तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है और इस कैप्चा कोड को डालना है। तो चलिए हम यहाँ पर आधार नंबर और कैप्चा कोड को डाल लेते हैं। तो तो दोस्तों आधार नंबर और कैप्चा कोड को डालने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सर्च वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से इधर आना है और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों आपको एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपका फार्मर नेम में आपको कोई भी गलती है तो आपको इस वाले बॉक्स में आपको अपना नाम डाल देना है। आपका मोबाइल नंबर चेंज कराना हो तो आपको न्यू मोबाइल नंबर इसमें डाल देना है। ऐसे ही आपको इधर सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर का ऑप्शन मिल जाएगा। जो कुछ भी आपको यहाँ से अपडेट कराना होगा यहाँ पर आप करा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको डाल देना है और डालने के बाद यहाँ पर सिंपली अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करेंगे आपका ये अपडेट हो जाएगा, आधार अपडेट हो जाएगा। बहुत ही आसानी से आप यहाँ से अपडेट करा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए यहाँ से हमें अपडेट नहीं करना है तो हम यहाँ पर कैंसिल पर क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट में स्टेटस चेक करने के लिए, बेनिफिशरी स्टेटस चेक करने के लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है। बेनिफिशरी स्टेटस वाले ऑप्शन पर आपको चेक क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने पहले जैसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले की तरह यहाँ पर ओपन हो गया है। यहाँ पर आपको आधार नंबर, अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर डाल करके आपको गेट डाटा पर क्लिक करना है। आप यहाँ से अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर चलिए हम फिर से होम पर चले आते हैं और नेक्स्ट वाले ऑप्शन को देख लेते हैं।
दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको अपना status of self registration CSC centre, आप इस पर भी क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से पहले जैसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर और इस कैप्चा कोड को इसमें डाल देना है और सर्च पर क्लिक करिएगा, आपका डाटा आ जाएगा। दोस्तों चलिए हम नेक्स्ट में चले आते हैं, फिर से होम पेज पर आते हैं। और होम पेज पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अब आपको ऑप्शन मिलेगा बेनिफिशरी लिस्ट का, इस पर क्लिक करके आप लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना पीएम किसान का ऑफिशियल वेबसाइट जो है एंड्रॉयड फ़ोन का वो डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप KCC form, किसान क्रेडिट कार्ड का फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर नए फीचर जो ऐड किया गया है उसके बारे में बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको मिलेगा, यहाँ पर देखिए आप payment success percentage first instalment. दोस्तों आपको यहाँ पर एक बॉक्स मिलेगा, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सिलेक्ट इंस्टॉलमेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करिएगा यहाँ पर आपको इंस्टॉलमेंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। आप जिस भी इस इंस्टॉलमेंट का चेक करना चाहते हैं डाटा की आपके स्टेट में, आपके पार्टिकुलरली आपके स्टेट में कितने लोगों को अभी तक मिला है पैसा। तो चलिए हम यहाँ से फिफ्थ इंस्टॉलमेंट चेक सेलेक्ट कर लेते हैं, पाँचवा इंस्टॉलमेंट पर क्लिक कर देते हैं। और करने के बाद देखिए दोस्तों आपके सामने इस तरह का यहाँ पर शो हो जाएगा फिफ्थ इंस्टॉलमेंट। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए जो ये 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 इंडिया का जो यहाँ पर नक्शा बनाया हुआ है, देखिए यहाँ पर इंडिया का जो ये नक्शा है, इसके अंदर आपको अपने स्टेट को खोजना है और उसी के ऊपर आपको टच कर देना है। जैसे देखिए यहाँ पर बिहार लिखा हुआ है, बिहार के ऊपर जैसे ही आप टच कीजिएगा तो दोस्तों जैसे ही हमने बिहार पर टच किया तो देखिए यहाँ पर बिहार का डाटा खुलकर आ गया। यहाँ पर देख सकते हैं इंस्टॉलमेंट फाइव में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पेमेंट सक्सेस हुआ है 97 परसेंट। उसके बाद देख सकते हैं पेमेंट सक्सेस में कितने लोगों को पेमेंट भेजा गया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सात लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ चौरासी लोगों को पेमेंट भेजा गया है पाँचवीं किस्त का। और टोटल कितना डाटा था, कितने लोगों का यहाँ पर डाटा था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सात लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ डाटा था। तो ऐसे ही आपको दूसरे स्टेट का चेक करना है तो सिंपली आपको उसकी स्टेट के ऊपर नाम के ऊपर क्लिक कर देना है, जैसे राजस्थान के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका 80 परसेंट पेमेंट सक्सेस हो गया है। सो दोस्तों ऐसे ही आप किसी भी स्टेट का आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। और एक नए अपडेट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा, देखिए यहाँ पर ऊपर में इधर आपको पीरियड वाइज, उसके बाद इंस्टॉलमेंट वाइज। आपको देखिए पीरियड वाइज पर अभी सिलेक्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में इतना लोगों ने अभी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन किया था और फाइनली यहाँ पर देखिए उन्नीस बीस और यहाँ से देखिए बीस इक्कीस, बीस इक्कीस में अभी तक यहाँ पर देखिए इतना लोगों ने पूरा इंडिया के अंदर इतना लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आंकड़ा इतना लोगों ने किया है। और आपको क्या करना है, इंस्टॉलमेंट वाइज चेक करना है तो आपको यहाँ पर जो सेकंड में ऑप्शन दिया हुआ है इंस्टॉलमेंट डब्लू लिखा हुआ है यानी वाइज, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करिएगा तो आपके सामने एक नया पेज खुलकर आ जाएगा।
दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इंस्टॉलमेंट वाइज ये ऑप्शन खुल गया है। यहाँ पर आप ये पता लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है इंस्टॉलमेंट वाइज, इसका आंकड़ा चेक कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि दस पॉइंट छप्पन करोड़ लोगों ने यहाँ पर बेनिफिशरी यहाँ पर इतना दस पॉइंट छप्पन करोड़ रुपया दिया गया है। यहाँ पर बेनिफिशरी देख सकते हैं, बेनिफिशरी यहाँ पर दिया हुआ है नौ पॉइंट छिहत्तर करोड़ फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के लिए। यहाँ पर फर्स्ट इंस्टॉलमेंट के लिए इतना लोगों को सिलेक्ट किया गया है। सेकंड के लिए नौ पॉइंट सोलह करोड़ लोगों को सिलेक्ट किया गया है और उसके बाद से थर्ड इंस्टॉलमेंट के लिए सात पॉइंट अंठानवे करोड़ लोगों को सिलेक्ट किया गया है और फोर्थ इंस्टॉलमेंट के लिए छः पॉइंट सैंतालीस करोड़ लोगों को सिलेक्ट किया गया है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट में यहाँ पर फाइव इंस्टॉलमेंट में आपको तीन पॉइंट अठहत्तर करोड़ लोगों को सिलेक्ट किया गया है। दोस्तों इस तरह से आप पूरा इसका डाटा चेक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई है, यही एक अप दोस्तों यही कुछ अपडेट था pm kisan samma nidhi yojana के पोर्टल पर। दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए और अपने दोस्तों के पास शेयर करिए और कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी सवाल पूछना हो तो comment करके पूछ सकते हैं।